मेरा चूशी हम क्या करे है मम्य को पता नहीं है असके लिए हमने केक मंगा यह और मैं अंदर से हैसे पोर्ट्रे करके आयों कि मैरा ना उससे जगडा हो गया चलती जल दी जल दी क nhất को दो जल गया जलना व क यह जल तो हॉन तो वही मैंने उसको केक पे लिखवा है और मुंबी को बिल्खुल आइडिया नहीं है कि मुं केक लेकर आई है अभी उसको सर्प्राइज देंगे मसाएगा अभी वर्दे ढई आएजल को अपि बर्दे भी यू येये अपि बढ़ी तो यू सब्सक्राइब करें आप सभी उमीद करें आप सभी बहुत अच्छे होंगे सेहत मंद होंगे खुशाल होंगे और अपना अच्छी तरह से धियान रख रहे होंगे और हम सब मज़े में हैं और इससे पहले आपने देखे मेरे बर्दे के क्लिप मतलब सेम नाइट से 10 में ट्रांजिशन होता है तो शर्मा जी ने प्लान किया था यह सब और मैं तो अल्मोस्ट सोने ही चली गई थी आके खुशी ने फिर मेरा फैन बंद किया तो मुझे फिर आख खुली and sweet gesture और उन्होंने काफे सारा record किया था बट मैंने सारा का सारा नहीं व्लाग में आड़ किया है कि कि फिर है न बहुत लोग जज़ करते हैं वैसे तो जितना दिखाया इसमें भी जज़ करेंगे ही कि kitchen ऐसा फैला हुआ है तुम ऐसी दिख रही हो bed पे रखके cake खा लिया and a lot more शानु के बाल ऐसे हो गया है वैसे हो गया है बट यह थोड़ा सा उन मेरे प्यार व्यूवर्स के लिए जो वेट करते हैं इन सब चीजों का जो मुझसे पूछते कि दीदी आपने क्या किया तो रात में यह एक छोटा सा act था और उसके बाद फिर cake खा के सब लोग से प्राइट भी थी तो कुछ शाम से छेएक बजे से उनको निकलना भी था तो मुझे था कि आज तो वाई कुछ होने वाला नहीं है और मन भी फिर नहीं हो रहा था उस तरह का क्योंकि जातर चीज़ें शाम में ही होती है न हम लोग शाम में ही सेलिब्रेट करते हैं कहीं बा और ब्रॉकली, कॉलिफलार, खीरा इनको आपको लंबे समय तक अच्छा रखना है तो यह बहुत अच्छा तेरीका है इसको इस तरह से क्लिंग फिर्म पर राप कर दें ध्यान दीजेगा बिल्कुल ड्राइ होने चाहिए इसमें मॉइस्ट्र काप्चर ना हो जाए तो यह कई दिन तक इनफाक्ट यह लेटिस, काबिज वो भी इस तरह आप राप करके रख दोन रख देते हो अगर फ्रिज में वहीं पर जहां सारी सबजें रहती हैं हफते भर तक तो यह ऐसे दिखते रहते हैं जैसे अभी आपने स्टोर से मंगाया हो तो थोड़ा सा मेरे को ब् ब्लांच कर लूँगी तो वह मुझे ऐसे नहीं वोलेगी कि मम्मी आप टिफन में क्यों रिपीट कर रही है इसको उनको अच्छा ही लगता है तो मैंने आपे थोड़ा बटर आड़ किया था आड़ किया है मैंने इसके बाद जो ब्रॉकली था ब्लांच किया हुआ वह मैंने आड़ कर दिया है औ एक टमाटर मिकशी करके में कर दिया है थोड़ा सा मैंने इसमें ब्लक पार अड़ कर दिया है सौल्ट एपका प्रेश टमेटर को पीस कर के मिला दीजियगा तोड़ी सी क्रीम मेरे पास तो आप तूदा अड़ सकते हो और या आपका पिंक सॉस जो है वो त्यार हो जाएगा अन्दन इसमें आपका पास्ता अपर दीजिये एक साशा मैंने पास्ता मसाला का अड़ कर दिया है यह ब्रांड का मैं पहली बार ट्राइ कर रही है इसमें चीज होता है तो बच्चों को अच्छा लगा पर मुझे चीज बेस कुछ भी ऐस सच नहीं पसंद आता है मतलब यह मसाला का टेस्ट मुझे नहीं पसंद आया वर सानवी कुछी लाब डेट मसाला हो गया इन नो टाइम आ हाइब्रिड वह मिलते हैं जो बहुत जादा हम लोग को पसंद नहीं आते नौर्थ के खीरें थोड़े अलग होते हैं स्पॉर्ट होते हैं डाग डाग कलर के उस पर एंड रिलेटिबली लाइटर कलर का होता है एंड वी लव ताट तो वह मुझे मेलेते तो मैं दो किलो ल शान उने टीफन रख लिया बाए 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 और अब हजबन जाएंगे ऑफिस तो उनके लिए बैनारियों में बहुत ही क्विक सी सिंपल सी पनीर की सबजी तो ये ब्यास टमाटर पगेरा का मैंने मसाला तियार कर लिया है और इसके दर बस काट करके पनीर मिला दूंगी जो मसाला है ये पांच मिन्ट में रेडी हो जाता है और पनीर मिलाने के बाद दो मिनिट बून लीजे तो ये बहुत ही क्विक वाली पनीर की टिफन वाली सबजी रेडी हो जाती है और हजबन ने आदी पैकिंग रात को कर ली थी अभी सिर्फ खाने का सामान वो अपस उसमें ठीक से लख रहे हैं ड्राइम रहे हैं मैंघ की सिर्फ और बहुत है उसमें रहे हैं यहां रहे हैं इस आदा इस लिए अन दुपने आपना प्सक्वर्थ प्रोच्छाशत नहीं मा रहे हैं वहानने तुभी हाना और महम रूज बाग करिए भाव और टेक्रे कर बोब लुटेकर टेक्रेकर लुटेकर लव यो और बहुत लोग ऐसा बोलें कि कि शानोखुशी क्यों सो रही है तो वो इलोग का सोने का ही टाइम होता है वो अगर अपने आपको जगाने की कोशिश भी करें न तो भी उनको नीद आ जाती उनकी बॉडी क्लॉक इस तरह की है वो लोग स्कूल से आई थे पिटूशन भी हो खाया पिया एंदे वर लाइक वो फिर सो गए थे और उनके पापा भी निकल चिक है एरपोर्ट के लिए अच्छली उनका कैब आ गया था बाकी सारे फ्रेंड्स को सेम कैब में पिक अप करते हुए यह लोग जाएंगे और बच्चे लोग को मैंने डिनर दे दिया है साथ में लोग इंजॉई कर रहे हैं यांग शेल्डन खाना के बाद वो जाएंगे पढ़ाई करने और मैंने अच्छली किचिन साफ कर दिया था बरतन धुलने लगा दिये थे लेकिन फिर मेरा दिल चाह रहा है बेंगन के पक तो आप मेकिंग पकोड़े फर मैसेल्फ लेक बैगन भाजा टाइप का कभी कभी ऐसा होता है शाद आपने भी अब्सर्व किया होगा कि कोई चीज आपकी काफी जादा पसंदीदा होती है और वो शायद कुछ एक इंग्रीडियंट की वजह से ही होती है अगर उसमें से वो इंग्रीडियंट माइनस कर दिया जाए तो शायद आपको चीज उतनी ना पसंद आए जैसे कि आलो का पराठा अगर उसमें धेर सारा अगर इसमें मिर्ची नहीं लगी हुई है तो फिर मैं यह नहीं खा सकती मुझे फिरी कुछ ज्यादा ही सौफ्ट थोड़ा जादा ही ब्लांड लगता है लेकिन मिर्ची लगा कर मैं बनाती हो न तो दोनों चीज़ों का साथ में बाइट लो तो बर अच्छा टेस्ट आता यह वार फ्माइ फेवरिट्स बट वाई है मिर्ची अगर नहीं है तो मैं नहीं खाऊंगी वैगन का पकॉड़ा हजबन गए थे टैंथ को और उसके बाद फिर कुछ भी करने जैसा मन नहीं हो रहा था कुछ तो मेरे अकेले पे सारे काम आ गए थे तो मुझे टाइम भी नहीं मिल रहा था और बार बार ऐसा मनो रहा था कि मतला मैं कर करके ठक जा रही थी तो मनो रहा था थोड़ा ब्रेक ले लो तो मैंने बहुत ही कम रिकॉर्डिंग करी है पिछले तीन-चार दिन मैं मैं बना कि माठ जाते हैं ना हम लोग तो बस महीने में एक की बार लेकर आती हूं और वो जितने दिन चल जाए चल जाए तो यहां पर देव लाइक कि ममा आप मैगी खाओगे हम मैगी बना रहे हैं उन्हें पता है ममी ना बोलेंगी फिर भी आलवेज आस्क तो मैंने का चलो तुम रहने तो मैं बनाती हूं थोड़ा सा मेरे स्टाइल से तो मैंने यहां पर थोड़ा मसाला करके मैगी को बनाया है और यह लवड इट मुझे यह भी नहीं अच्छी लगती जब बिगिनिंग में मैगी लॉंच हुई थी थी ना वस इन क्लास फोर तब मैगी लॉंच हुई तो पापा लेकर आये थे उनकी कैंटीन से और तब मुझे जितनी स्वाध लगती थी ने बिना कोई ट्रमाटर डाले भी अब कितने भी अच्छे से बना लो अब नहीं अच्छी लगती कि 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 क कि कि और यह नेक्स्ट मॉर्निंग सानवी कुश्री का टिफन बन रहा है यहां पर यह जो उत्पम मैं बना रही हूं यह मैंने पिछली भी किसी वीडियो में दिखाया थे तह मुझे कुछ कुछ एक फ्रेंड्स ने पूछा था कि यह कौन सा वाला मिक्स है तो यह एम्टी आर का है और यह इडली इडली मिक्स है तो इससे मैं बनाती हूं यह उत्पम अपने लिए बनाई है मैंने दूद पती और इसके साथ में मैं लेने वाली हूं एक बिस्किट और यह मैंने ही बनाया है यह बहुत टेस्टी बना था आपको इसका रेसिपी चाहिए तो मुझे कॉमन बॉक्स में लिखके बताना मैं आपके साथ शेयर करूंगे और मैं अगर में तो इसका टेक्शर देखकर आप समझ चुके हैं कि यह कितनी कृस्पी बनी है मैं थोड़ा आपको यह क्रंबल करके दिखाती हूं यह बहुत अच्छा बनादा है रेसिपी भी इसकी बहुत असान है आपको चाहिए ता आपको चाहिए ता आपको चाहिए आप से जो वेजटेरियन होते हैं तो उनके डायेट में प्रोटीन की कमी रहती है और प्रोटीन अच्छे बालों के लिए जरूरी होता है तो इस वज़े सुनके बाल गिरते हैं यह बात मुझे समझ आती है लेकिन मैंने ऐसे बहुत लोग देखे हैं जिनकी डायेट में जो नॉन जो भी हैरफॉल फेस कर रहे हैं तो वह एस देखे हैं तो इस अग्च्छल रीजन अव एरफॉल एक्टाइल प्रोटीन अच्छी नहीं है जैसे कि होनी चाहिए जैसे कि हमको मिलनी चाहिए बिना फर्टिलाइजर की अच्छे से ग्रोग किया हुआ जैसा नाच्रली अच्छी नहीं प्रोटीन अच्छी नहीं प्रोटीन फूद भी उसको वह अलगी चाहिए बेजते हैं और अगनिक बोलकर एटु घी बोलकर पर असेंशली होना तो फूड वैसा ही चाहिए बड़ाइं पर एंड़स्टान प्रप्विलेशन की वजह से दिमांड अच्छी नहीं पर बहुत सारे लोग चीज अभी फेस कर रहे हैं मेरा तो फिर भी कम है पर बहुत लोग को तो बहुत ज्यादा ज्यादा है तो आप एंसे किसों को कुछ अच्छी इंफरमेशन लोग श्यार करना चाहो तो शेयर कर दीजेगा कॉमें अच्छा लगेगा किसके तो podcast सुने हैं और कितनी मैंने back-to-back ये comedy वाली बच्चो वाली animals वाली एन वो जो fruit and vegetable की harvesting वाली उनके farms की पता नहीं कितनी रीले देखी हैं मैंने मैं इतनी रीले कभी नहीं देखते मैं शाम में जब जैसे free हो जाते तो थोड़ा entertainment कामन करता तो थोड़ा बहुत मैं देख लेती हूं जैसे मैं जिन जिनको फालो करती हूं उनके you know updates उनके story वगेरा देख लेती हूं पर ऐसे नहीं देखती मैं कि real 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 swipe कर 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 के देख रहे हूं अभी मैंने बहुत सारा content जो है consume किया है recently I started loving all these podcast kind of things अच्छे लगते हैं मुझे सुनने को मैंने इन दिनों ए मुझे मुझे मूवी याद आती है कि लगा लेती हूं कौन सी नहीं आगे कौन सी नहीं आगी है आप वेटिंग फर चमकीला वो 12 आज ये तो 12 है हाँ Friday 12 आज देखती हूं मैं डेनर बनाने के पार टाइम मिलेगा तो मैं वह देखूंगी मेरा उसको देखने का मन है ब्रॉकली मैंने थोड़ी सी यूज कर ली थी और बाकी पड़ी वी थी तो मेरे दिमाग में फिर यही रहता है कि जो बच गई है सबजी उसको यूज कर लिया जाए आप भी ऐसे ही शायद आपके रेफ्रिजरेटर को और रेंज और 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 गनाइस करते हो कि कुछ बच ग बनाने वाली है क्योंकि ऐसे तो वह दोनों तो बिल्कुल भी नहीं खाएंगी और वह ज्यादा रिच करके मैं ब्रॉकली की सबजी बनाओ तो जो ब्रॉकली का टेस्ट है उसका एक फील है वह चला जाएगा तो एक इस तरह की रेसेपी बना रही हूं मैं जिसको जिसके ल पराटे के साथ भी अच्छी लगती है तो बिल्कुल सिंपल मैंने ऑईल लिया था और इसके अंदर जीरा डाला था एं तेन प्यास टमाटर बून लिया है क्योंकि मैं रोटी पराटे के साथ बना रही हूं तो मैंने थोड़ा प्यास टमाटर ऐसे लिया है कि एक ग्रेवी आप इसको ऐसे भी enjoy कर सकते हो and सबजी जैसा तो आप इसे बना ही सकते हैं again जो broccoli होती है it's very healthy, it's very nutritious but ये cruciferous vegetable होती है तो अगर आपको thyroid है तो well cook करने के बाद control portion में आप इसको खा सकते हो और मैंने बना ली अपने लिए रोटी because I love रोटी किसी भी चीज के साथ दाल हो उसके साथ भी मुझे रोटी पसंद है कड़ी के साथ भी रोटी ज्यादा पसंद है सुखी सबजी हो तो भी मुझे रोटी ज्यादा पसंद आती है हाँ बस एक राजमा ऐसी चीज है जिसके साथ I always prefer rice उसके साथ रोटी नहीं चाहिए बाकि जातर चीजों मुझे रोटी से ही पसंद आती है तो मैं अपना खाना खाया और यहाँ पे मैं तोड़ दर पहले आपको बता रही थी चमकीला देखोंगी तो वह लगा कर बैठ गई हूँ मैं मैं मेरा दिनर कर चुकी हूँ लेकिन मैं अभी तक कुछ भी समीटा नहीं है नहीं डिश्वाशर लोड किया है क्योंकि मुझे अभी खाना बनाना है खाना बनाने से मेरा मतलब है मैं सिर्फ अपनी रोटिया मना के मैंने खाना खा लिया था वर सानवी खुषी नहीं खाया है तो अभी मैं उन लोग के लिए सबजी थोड़ी सूखी सी है तो वह लोग शायद पराठा ही बोलेंगे अग्चली शानू गई भी है नहाने के लिए उसने बाल धोने है वह आज आई थी इंस्टिट्यूट से तो फिर मैंने उसके बालों में तेल लगा दिया था और उसके बाद फिर थोड़ा टाइम रखना होता है लेकिन वह ओमवक करने में थोड़ी बिजी थी तो अभी गई है वह क्योंकि तेल लेकर वह सुभा इस तरह नहीं जा सकती है और मौनिंग में इतना टाइम नहीं होता है कि यह बाल दोने बैठें तो वह शावर लेकर ज अब इस तो अब बहुत जादा है तो वहां इंस्टा फाम को तो मैंने बता दे था वाट यूट्यू फामली को मैं सामने से बता रही हूं मुझे बिल्कुल टाइम नहीं मिल रहा था तो मैं पिछली वीडियो के जो कॉमें उनका रिपलाई नहीं कर पाई कोशिश करूँ क इस वीडियो के जो कॉमेंट्स रहेंगे उनका रिपलाई में जोरो से करूँ तैंक यू सो मच यार मेरा बर्दे से चार दिन पहले से ही आप लोग की जो विशिस है वो मुझे आने लगी थी मतला आप लोग को याद है यही बहुत बड़ी बात है यार इस सच अच अच अ धन्यवाद आभार सान्वी कुशी का पराथा मैंने बना दिया था देवल लाइक के महमा बस एक एक के की चाहिए वैसे तो लोग मनाई ही करती रहती हैं बट मुझे ताकि थोड़ा खालेंगी फिर बाकी और काम में लग जाएंगे और वह अभी अपने बाल दो करके आई है और लेटली डिसकावर लेटली तो नहीं है साल भर हो गया उसको उसे पता है कि उसके बाल कर लिए त तो वीडियो को एक लाइक दीजेगा चानल पर नए हो अगर आप अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजे जल्दी ही मिलूंगी आपसे एक नहीं वीडियो के साथ तिल दन आल अफ यू टेक रियोली गुड केर अफ यूर्सेल टेक कैर लीडियो के वीडियो बड़ दू ए पुड़ केर दो साथ एक तक सब्सक्राइब टाफ ली जैब बड़ू एक रहा बलते पर प्रती हैं वीडियों सब्सक्राइब नहीं किया जहीं हो अगर अगर